हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं banking के बारे में। banking जो banking सेक्टर से अलग है, लेकिन ये pharmacy में dsbm सब्जेक्ट में पूछा जाता है। तो ये pharmacy में dsbm में banking का क्या रोल है, तो ये इसलिए पूछा जाता है कि जो हमारे स्टूडेंट्स हैं pharmacy के, तो उनको बैंक के बारे में कितना पता है, उनको नॉलेज कितनी है। तो आज हम लोग पूरी चीज़ कवर करेंगे कि इस क्वेश्चन में हम लोग क्या-क्या लिखेंगे। तो हम लोग आज बात करेंगे बैंक के बारे में, उसकी डेफिनेशन, उसका क्लासिफिकेशन और फंक्शन। तो बने रहिएगा पूरे वीडियो में, लास्ट तक देखिएगा, आपको पूरा banking का क्वेश्चन कंप्लीट याद हो जाएगा। तो चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का टॉपिक बैंक। बैंक के ऊपर बहुत ही लॉन्ग क्वेश्चन पूछा गया है बहुत ही बार, तो हम लोग आज ये कवर करके चलेंगे कि हमें pharmacy के लिए बैंक के जो क्वेश्चन को किस तरह से लिखना है, तो उसमें क्या-क्या चीज़ें कवर करनी है। तो सबसे पहले हम लोग बैंक के डेफिनेशन देखेंगे, उसके बाद इसका क्लासिफिकेशन और उसके बाद इसके फंक्शन, ये तीनों चीज़ कवर करके चलेंगे तो हमारा बैंक का ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा पूरी तरह से। तो देखिए स्टार्ट करते हैं बैंक सब। तो bank derive from German language which means to collect. तो बैंक के बारे में पहले लिखने से पहले हमें बैंक शब्द का अर्थ लिखना है कि बैंक शब्द जो लिया गया है ये कहाँ से लिया गया है। तो इसमें लिखा है ड्राइव फ्रॉम जर्मन लैंग्वेज, ये जो है आपका जर्मन भाषा से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है टू कलेक्ट, मतलब इकट्ठा करना। तो बैंक जो शब्द है वो जर्मन लैंग्वेज से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है टू कलेक्ट, पैसे को इकट्ठा करना। अब collect of money from public in the form of deposit, तो ये क्या कलेक्ट कर रहा है, तो पैसों को इकट्ठा कर रहा है। कलेक्ट ऑफ मनी, जो उस देश की कंट्री की जो भी मनी है, जो भी करेंसी है, उसको ये कलेक्ट कर रहा है फ्रॉम पब्लिक, वहाँ के आम नागरिकों से वो कलेक्ट कर रहा है। In the form of deposit, जिसको हम लोग डिपॉजिट कहते हैं। जब कोई पब्लिक या आम नागरिक वो पैसों को या वहाँ की करेंसी को बैंक में सबमिट करता है तो उसको हम डिपॉजिट कहते हैं कि उसने वो पैसे डिपॉजिट कर दिए। तो ये वहाँ पर सेफ रहते हैं। तो इसके बाद हमें क्या देखना है कि देखिए फादर ऑफ बैंक, ये दो लाइन लिखने के बाद हमें ये देखना है फादर ऑफ बैंक, मतलब ये बैंक शब्द की उत्पत्ति कब हुई, किसने स्टार्ट किया था, कौन व्यक्ति था जिसने ये बैंक का प्रोसेस पूरा स्टार्ट किया, पूरा एक स्ट्रक्चर बनाया। तो देखिए फादर ऑफ बैंक की बात करें तो ये हम इंडिया की भी बात करेंगे और वर्ल्ड की बात करेंगे। तो पहले हम वर्ल्ड देखते हैं। वर्ल्ड में पूरे विश्व में अलेक्जेंडर हैमिल्टन 1791 इन यूएस, एक हैमिल्टन, अलेक्जेंडर हैमिल्टन थे, उन्होंने सत्रह सौ इक्यानवे में यूएस में ये प्रोसेस बैंक का स्टार्ट किया था। उसके बाद अब हम लोग इंडिया में देखें तो इंडिया में ex RBI governor M Narasimhan in India, इंडिया में बात करें तो एक्स गवर्नमेंट गवर्नर थे आरबीआई के, वो आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं, एक्स थे, उन्होंने स्टार्ट किया था, उनका नाम था एम नरसिम्हन। तो इंडिया के लिए एम नरसिम्हन और वर्ल्ड के लिए अलेक्जेंडर हैमिल्टन। ये दो शब्द, ये दो व्यक्तियों के नाम आपको याद करने पड़ेंगे, इसको याद कर लीजिएगा। तो ये स्टार्टिंग की चीज़ है कि बैंक में हम लोग क्या क्या चीज़ें लिख रहे हैं। उसके बाद हमें बैंक की डेफिनेशन देनी है। तो बैंक की डेफिनेशन ध्यान से सुनिएगा, बैंक की डेफिनेशन में क्या लिखना है, तो ये लिखिएगा bank is a institute, bank एक संस्था है, which collect the money as a deposit, जो कि पैसों को इकट्ठा करता है, करेंसी को इकट्ठा करता है as a deposit, and it lease to the loan, और वो उन्हीं पैसों से लोन के रूप में लीज देता है, वो जिनको नीड होती है उनको देता है। And as well as we collect money, पैसों के साथ ही साथ और वो क्या चीज़ें इकट्ठा करता है, collect the bond, collect the properties paper and save the jewelleries. तो बैंक वो इंस्टीट्यूट है, वो संस्था है जहाँ पे हम पैसों को डिपॉजिट करते हैं, जिन पैसों को वो लोन के रूप में दूसरों नीडी व्यक्ति को देता है। और उसी बैंक में पैसों के साथ साथ हम क्या रखते हैं, हमारे प्रॉपर्टीज़ के पेपर्स हो गए, बॉन्ड हो गए और हमारी ज्वेलरीज हो गई, जिनको हम सेव करके बैंक में रखते हैं। तो ये हो गया बैंक की डेफिनेशन। अब इसके बाद हम लोग चलते हैं बैंक की डेफिनेशन के बाद classification of Indian banking system, क्योंकि जो क्वेश्चन आता है एग्ज़ाम में वो इंडियन banking सिस्टम के ऊपर आता है, आपसे फॉरेन banking सिस्टम के बारे में नहीं पूछेगा, वर्ल्ड की banking सिस्टम नहीं पूछी जाती है, वो पूछता है classification of Indian banking system. तो इंडियन banking सिस्टम का क्लासिफिकेशन देखिए, RBI reserve bank of India, जिसका वर्क है to print the currency in India, जो भारत में मुद्रण करती है किसका, पैसों का या रुपयों का, भारतीय रुपयों का मुद्रण करती है। और उसके साथ दूसरा फंक्शन है इसका to regulate the banking sectors, जो अदर बैंक हैं उनको ये रेगुलेट करती है, to produce the loan of banks. तो ये आरबीआई का जो दो मेन फंक्शन है, तो उनका ये दो मेन फंक्शन है, पहला है to print the currency of India, जो भारत के मुद्रण करती है, पैसों का मुद्रण करती है भारत में, और दूसरा है जो अदर बैंक्स हैं उनको लोन देती है और उनको साथ ही साथ रेगुलेट करती है कि वो कौन सी बैंक है, उसने कितना डिपॉजिट किया है, उनका स्टेटस क्या है, वो किस तरह से वर्क कर रही है। ठीक है, तो ये दो काम होता है आरबीआई का। आरबीआई का दो काम है, एक तो पैसों का जो करेंसी है इंडिया की उसको प्रिंट करना, दूसरा जो अदर बैंक्स हैं उनको जो भी अदर बैंक है आरबीआई के अलावा जितनी भी अदर बैंक है उनको रेगुलेट करना और उनको वक्त पड़ने पर लोन प्रोवाइड करना। तो ये दो काम होता है आरबीआई का। आरबीआई ने बाकी बैंकों को उनके वर्क के अकॉर्डिंग डिवाइड किया है। तो देखिए उनका डिवाइडेशन क्या है। आरबीआई ने डिवाइड किया है बैंकों को दो पार्ट में, schedule banks and unscheduled bank. RBI ने दो पार्ट में डिवाइड किया है, शेड्यूल बैंक और अनशेड्यूल बैंक। शेड्यूल बैंक को further divided into two category, commercial and cooperative bank. Schedule bank को दो भाग में फिर से डिवाइड किया गया है, पहला है कॉमर्शियल बैंक, दूसरा है कोऑपरेटिव बैंक। ठीक है, कॉमर्शियल बैंक क्या होते हैं और कोऑपरेटिव बैंक क्या होते हैं ये हम लोग आगे बात करेंगे इसके फंक्शन में। अभी आप इसका फ्लो चार्ट देख लीजिए। इसके बाद कॉमर्शियल बैंक को फिर चार पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला है पब्लिक सेक्टर बैंक, दूसरा है प्राइवेट सेक्टर बैंक, थर्ड है फॉरेन बैंक, फोर्थ है रीजनल रूरल बैंक। तो ये पब्लिक सेक्टर बैंक जो होती हैं ये 26 हैं, 26 नंबर्स में हैं। ये डिवाइड की गई हैं आरबीआई के द्वारा। इसको फिर से डिवाइड किया है तो आरबीआई में SBI and associate, State Bank of Bikaner, State Bank of Jaipur, इस तरह की कुछ ऐसी बैंकें थी जिनको अब इन्होंने शेड्यूल करके एक बैंक में मर्ज कर दिया है। तो वो छः तरह की ऐसी बैंक हैं वो वाली, उनके साथ अदर नेशनल नेशनलाइज बैंक हैं जो जैसे पीएनबी हो गया आपका, यूको बैंक हो गया, इलाहाबाद बैंक हो गया, ये सारी बैंकें हैं वो ट्वेंटी सिक्स में डिवाइड किए गए। तो नाइनटीन बैंक्स वो हैं और एक पब्लिक सेक्टर बैंक एक अदर है। तो ये सारी बैंक, ये पब्लिक सेक्टर बैंक आपकी आईसीआईसीआई बैंक है, ये सारी बैंकों को काउंट किया जाता है पब्लिक सेक्टर बैंक में जो टोटल नंबर ऑफ 26 है। इसके बाद प्राइवेट सेक्टर बैंक में 21 प्राइवेट सेक्टर बैंक हैं जो further divided into two parts, old and new, जिसको दो भागों में बांटा गया है, पहली है ओल्ड और दूसरी है न्यू। तो ये दोनों कुल मिलाकर के ओल्ड वाली आपकी 14 है और न्यू वाली 7 है, टोटल काउंट करती हैं 21। तो प्राइवेट बैंकों को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। फॉरेन बैंक कुछ ऐसी बैंकें हैं जो भारत में रन कर रही हैं लेकिन उनका हेडक्वार्टर और उनका ओरिजिन वो सारा भारत के बाहर किसी अदर कंट्री से हो रहा है। तो वो कुछ बैंकें हैं जैसे National Development Bank, Asian Development Bank, Bank of China, कुछ ऐसी फॉरेन बैंकें हैं जिनकी ब्रांचेस यहाँ पर हैं लेकिन वो हैं बाहर की, तो वो फॉरेन कंट्रीज़ में रहती हैं, उनका सारा हेडक्वार्टर पूरा रेगुलेशन उनका फॉरेन से चलता है। तो उनको भी आरबीआई ने कमर्शियल बैंक में उस कैटेगरी में रखा हुआ है। अब आते हैं फोर्थ पे, regional rural bank. Regional rural bank वो ऐसी बैंकें हैं जिनको आरबीआई ने रखा है कॉमर्शियल बैंक में, जो कि ग्रामीण बैंक के नाम से जानी जाती हैं। तो ग्रामीण बैंक जो हैं, जितने भी जो आपकी सिटी से बाहर जो बैंकें हैं, जो ग्रामीण क्षेत्रों के लिए banking का काम कर रही हैं, वो सारी बैंकें रीजनल रूरल बैंक में या ग्रामीण बैंकों में रखा गया है। तो ये सारी बैंकें आपकी कॉमर्शियल बैंक में हैं। इसके बाद आइए देखते हैं हम लोग कोऑपरेटिव बैंक्स। कोऑपरेटिव बैंक्स को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला है अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स और दूसरा है स्टेट कोऑपरेटिव बैंक्स। चलिए फ्रेंड्स, तो जल्दी से देख लेते हैं हम लोग इसका function and service of banks. तो बैंक की क्या फंक्शन है और वो किस तरह की सर्विस देता है अपने कस्टमर को। तो देखिए ये डिवाइड किया गया है दो पार्ट में। पहला है प्राइमरी फंक्शंस एंड सर्विस, दूसरा है सेकेंडरी फंक्शन एंड सर्विस। तो प्राइमरी फंक्शन एंड सर्विस में क्या-क्या चीज़ें आती हैं जो बैंक्स करता है, तो देखिए पहला काम है उसका एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट। जितने भी डिपॉजिट हो रहे हैं आपके, वो फिक्स्ड हो या रिकरिंग हो, वो सारे आपके डिपॉजिट को वो एक्सेप्ट करता है। दूसरा है देखिए एडवांसिंग लोन, ये लोन देने का भी काम करता है। किस किस तरह से, जैसे ओवरड्राफ्ट फैसिलिटीज़ हैं, कैश क्रेडिट है एंड डिस्काउंट बिल्स, ये सारे काम ओवर आपका करता है एडवांसिंग लोन, लोन के रूप में भी देता है। थर्ड है देखिए क्रिएशन ऑफ क्रेडिट, क्रेडिट को बनाना या क्रिएट करना, इन्वेस्टमेंट ऑफ फंड्स और फाइनेंशियल फॉरेन ट्रेड्स, तो ये काम भी करता है। इन्वेस्टमेंट ऑफ फंड्स मतलब वो पैसे को इन्वेस्टमेंट भी करा सकता है, ये प्राइमरी फंक्शन है इसका। और दूसरा फाइनेंसिंग फॉरेन ट्रेड्स, जो फॉरेन ट्रेड्स हैं उनको परचेज करने में भी हेल्प करता है आप, आपकी, ठीक है। इसके बाद देखिए लास्ट है प्राइमरी फंक्शन का लास्ट फंक्शन है ट्रांसफरिंग फंड्स। जैसे कि आपको फंड ट्रांसफ़र करना है, जैसे पोस्टल मनी ऑर्डर है या इस तरह के कई, अ, फंक्शंस हैं, उनको भी ये ट्रांसफ़र करता है फंड्स को एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट्स में। ये सारे प्राइमरी काम, ये जितने भी फंक्शन हैं वो सिंगल यूज़र के लिए होते हैं, ये याद रखिएगा। ये प्राइमरी वाला जो फंक्शन है ये सिंगल यूज़र के लिए होता है, किसी एक पर्टिकुलर व्यक्ति के लिए है या पर्सन के लिए है। अब हम लोग सेकेंडरी में आते हैं। देखिए सेकेंडरी में क्या है, सेकेंडरी में जो भी काम कर रहा है वो एक एजेंसी के लिए करेगा बैंक, या किसी कंपनी के लिए या किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, ये सारे काम करता है। तो इस इन दोनों में ये डिफरेंस है, जो प्राइमरी है वो पर्टिकुलर सिंगल पर्सन के लिए है, सेकेंडरी वाला है वो आपका किसी एजेंसी या ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी के लिए। तो इसका भी फंक्शन जल्दी से देख लेते हैं हम लोग। देखिए इसका क्या है, एजेंसी फंक्शन। एजेंसी के लिए जो फंक्शन है जो वो क्या है, देखिए फंड ट्रांसफ़र एंड कलेक्ट। जो फंड है उसको ट्रांसफ़र करता है और कलेक्ट करता है किसी एजेंसी के लिए। यहाँ पर ये कर रहा था ट्रांसफरिंग फंड, वो सिंगल व्यक्ति के लिए था, किसी पर्टिकुलर पर्सन के लिए था, यहाँ वो किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए कर रहा है।
और देखिए दूसरा इसमें क्या है, एजेंसी के लिए क्या करता है, collect share and security of customer. किसी भी कंपनी में अगर शेयर का काम हो रहा है, वहाँ पे शेयर ट्रेडिंग का काम होता है, तो उसको भी ये कलेक्ट करता है और उसकी सिक्योरिटी भी करता है फॉर कस्टमर के लिए, ठीक है। उसके बाद देखिए income tax consultant, income tax के बारे में सारी जानकारियाँ और उसको किस तरह से हम पे करें, वो सारी चीज़ें ये सेकेंडरी काम भी इसमें आता है बैंक का। इसके बाद देखिए पेमेंट ऑफ प्रीमियम पॉलिसी, जैसे कोई पॉलिसी चल रही है उस एजेंसी की, उसका भी पेमेंट ये खुद करता है, वहाँ किसी व्यक्ति को जाने की ज़रूरत नहीं है, ऑनलाइन सब हो जाता है। ये पेमेंट ऑफ प्रीमियम पॉलिसी, जो भी पॉलिसी है उसकी जो पेमेंट है वो पे कर देता है ये बैंक्स। इसके बाद देखिए अदर फंक्शन में क्या है, अदर फंक्शन में जो भी ये फैसिलिटीज़ हैं, देखिए पहला है लॉकर फैसिलिटी, जिसके अंदर आप बॉन्ड रख सकते हैं, प्रॉपर्टीज़ के पेपर रख सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे फंक्शन सेकेंडरी में भी है और ये आपके प्राइमरी में भी देता है इंडिविजुअल के लिए, लेकिन ये सबसे ज़्यादा प्राइमरी में बहुत ही कम लोग, पर जो आपका सेकेंडरी है उसमें एजेंसी और ऑर्गेनाइजेशन को ज़रूरत होती है लॉकर की, इसलिए वो उनको साथ ही साथ देता है। इसमें जब डिमांड की जाती है कस्टमर के द्वारा तब ये प्रोवाइड की जाती है, परंतु जो सेकेंडरी ऑप्शन है उसमें अकाउंट ओपन होने के साथ ही आपको ये फैसिलिटी मिल जाती है। इसके बाद देखिए इशू ट्रैवलर्स चेक, अगर बिजनेस पर्पज़ से आप ट्रैवल कर रहे हैं, ठीक है, तो उसके लिए अगर आपको चेक इशू कराना है तो सेकेंडरी फंक्शन में आता है, बैंक आपको चेक इशू करा के दे देगा। इसके बाद देखिए accepting bills behalf of customer, आप बिजनेस पर्पस पर्पज़ से आप जा रहे हो, ट्रैवल कर रहे हो, ठीक है, आप कहीं जा रहे हो या फिर कहीं नहीं जा सकते, तो वहाँ से आपको बिल कलेक्ट करना है, तो ये काम बैंक कर देगा बिहाफ ऑफ कस्टमर, आपके बिहाफ पे ये काम कर देगा। इसके बाद देखिए providing advice on financial matter, अगर कोई फाइनेंस से रिलेटेड कोई इशू हो रहे हैं, आपको किसी एडवाइस की ज़रूरत है तो बैंक आपको एडवाइस भी देगा। ये सारे फंक्शन हैं सेकेंडरी फंक्शन में और ये थे आपके प्राइमरी फंक्शन। इन दोनों में ये डिफरेंस होता है। और ये क्वेश्चन में अगर आप इस तरह फ्लो चार्ट में आप बना के इसको इस तरह से लिख देंगे तो आपका ये आंसर कंप्लीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का टॉपिक BANKING के बारे में, जो कि pharmacy के लिए BANKING किस हिसाब से लिखना है, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने कवर की, उसकी डेफिनेशन, उसका CLASSIFICATION और उसके फंक्शन। तो ये सारी चीज़ें अगर आप इस तरह से हेडिंग वाइज कर देंगे, लिख देंगे तो आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा, लॉन्ग क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो आई होप आप लोगों को बिल्कुल समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया तो एक बार फिर से रिवाइंड करके देख लीजिएगा, कितनी चीज़ें लिखनी है pharmacy के लिए वो आपको एक क्लियर हो जाएगा। तो नए टॉपिक के साथ नए वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।